अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास पड़ा हुआ है Epson L805 का printer, जिसके तमाम लाइट्स जो है वो रेड ब्लिंकिंग कर रहे हैं। इसका हेड मैंने मूव किया इधर उधर। आमतौर पर ये मसला है हेड के जाम होने से आता है, लेकिन इससे भी ये मसला हल नहीं हो रहा। मसला हल करेंगे इन तक आप मेरे साथ रहिए, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, आपका अगर ये मसला है तो पहले आप ये ट्राई करें कि हेड को इधर उधर मूव करें और अगर printer ऑन है आपका तो printer ऑफ करके इसको ट्राई करें। हेड के राइट साइड पे ये तरफ ये एक छोटी सी वाइट गिरारी पुली सी लगी हुई है, इसका अंदर मूव होना ज़रूरी है। अगर ये अंदर बाहर मूवमेंट कर रहा है तो फिर आपका जो है printer ओपन करना पड़ेगा, फिर अंदर दूसरा मसला आ सकता है। लेकिन कभी-कभी ये भी फंस जाता है, इस वजह से ये मसला आ रहा होता है। आप पहले इसको ट्राई करें। अगर ये इस तरह हिल रहा है, अंदर बाहर जा रहा है, तो फिर आपको printer जो है मेरी तरह ओपन करना पड़ेगा, जैसे कि आगे मैं आप लोगों को वीडियो के मैं बताऊंगा। आपने अपने printer को सबसे पहले टर्न ऑफ कर देना है बटन से। अब वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि अगर आपका मसला इससे हल नहीं हो रहा तो फिर दो तीन ऐसे आते हैं जिससे आपका ये मसला हल हो सकता है और इसका सलूशन जो है वो तमाम मैं इस वीडियो में इन तक आपको बताऊंगा। printer को फिर से ऑन करके चेक कर लेते हैं। हेड को थोड़ा सा इधर उधर मूव करके भी आप चेक करें, शायद इससे हो जाए। ये मामूली मसला है। आम तौर पर ये डस्ट जो है वो जाम होने से अंदर एक मट्टी जो है वो बन जाती है, मट्टी अंदर जम जाती है, इससे ये मसला आ रहा होता है। मतलब अंदर कोई जाम है या शायद कोई पेपर का टुकड़ा भी फंसा हुआ है। आप सबसे पहले केबल जो है इसका डिस्कनेक्ट करें, डेटा केबल, और इसके अलावा इसका स्विच जो है वो भी डिस्कनेक्ट करें। फिर पंद्रह सेकंड तक ज़रूर इंतज़ार करें, क्योंकि पंद्रह सेकंड तक इसके अंदर करंट रहता है। इसका ये ट्रे इसी तरह रिमूव करेंगे। आपने इसके साथ एहतियात करना है, क्योंकि ये तमाम पुर्ज़े जो है ये प्लास्टिक के बने हुए हैं। फिर यहाँ पर मैं अपने printer को खोल लेता हूँ। इस तरह आप ये स्क्रू निकाल के अपने printer का कवर आहिस्ता से ऊपर की तरफ खींच के निकाल सकते हैं। इसका खोलना बहुत आसान है और फिट करना भी बहुत आसान है, लेकिन एहतियात ज़रूरी है, क्योंकि इसका मामूली सा पुर्ज़ा भी टूट गया तो फिर ये प्लास्टिक की बने होती है, इसका कोई वेल्ड वगैरह वो चीज़ भी नहीं हो सकता। जब आप अपने printer को ओपन करें तो सबसे पहले ये लेफ़्ट साइड पे जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, यहाँ पर एक गिरारी लगी होती है जिसके ऊपर एक प्लास्टिक का प्लेट सा है। इसको चेक करेगा, इसके ऊपर डस्ट पड़ा हुआ है, जैसा कि मैंने आप लोगों को दिखाया। ये इसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है धुआं मट्टी जम गई है। आप इसको अच्छी तरह साफ़ कर लें, हो सके तो किसी कपड़े से साफ़ कर लें।
इसको साफ़ करने के बाद आप देखिए, अगर आपके printer के अंदर धुआँ पड़ा हुआ है, मतलब मट्टी अंदर चली गई है, तो फिर आपको printer को साफ़ करना पड़ेगा। printer को साफ़ करेंगे अब ब्लोअर से, लेकिन उससे पहले ये हेड जो है, हेड को राइट साइड पे आखिरी सिरे तक ले जाए ताकि हेड के अंदर कोई धुआँ वगैरह ना चला जाए, क्योंकि फिर इसमें और मसला आ सकता है। आपने हेड को धुएँ से महफूज रखना है। इसको आप ब्लोअर के साथ साफ़ करेंगे, लेकिन ब्लोअर किस तरह इस्तेमाल करते हैं, इस printer में सेंसर लगे होते हैं बहुत सेंसिटिव, इसलिए ब्लोअर को आपने ऊपर से डालना है, इधर उधर से इसको जो इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि सेंसर जो है वो अगर आप साइड से ब्लोअर इस्तेमाल करें तो फिर सेंसर के हिलने का ख़तरा होता है। यहाँ पर मैं साफ़ कर रहा हूँ ब्लोअर का कनेक्शन लगा के, तो जिस तरह मैं कर रहा हूँ उसी तरह आपने आराम से करना है। ये इतना बड़ा मसला नहीं है, आपने कोई टेंशन नहीं लेनी। पहले ख़ुद ट्राई करें, अगर ख़ुद ना कर सके तो फिर मैकेनिक के पास लेके जाए, लेकिन ख़ुद अगर आप ट्राई करें और हो जाए तो आप जो है तकलीफ़ से बच जाएंगे। ब्लोअर को ऊपर से पहले इसका ये ट्रे सेक्शन जो है इसको थोड़ा थोड़ा सा इसी तरह साफ़ करेंगे। आपने ब्लोअर के बटन के ऊपर बिल्कुल भी उंगली दबा के नहीं रखनी है, लेकिन आराम आराम से थोड़ा थोड़ा सा जो है हवा इसको लगाना है ताकि ये धुआं निकल जाए। आप कैमरे के सामने भी देख सकते हैं, कैमरे के सामने धुआं इधर उधर चला जा रहा है, इसका मतलब है इसके अंदर बहुत ज़्यादा धुआं पड़ा हुआ है। तो आपने ऊपर से ब्लोअर को चलाना है, एक साइड से नहीं। अगर आप एक साइड से चलाएं तो फिर इनके सेंसर हिलने का ख़तरा होता है और सेंसर जब हिल जाए तो फिर दीगर मसले आ सकते हैं। आप इसको चेक करें, थोड़ा सा साफ़ कपड़ा लेके जिसके अंदर धुआं ना हो, और इधर उधर इसके अंदर जितना भी धुआं पड़ा हुआ है इसको साफ़ करने की कोशिश करें। चलिए अब इसको ट्राई कर लेते हैं। फिर भी वही मसला दिखा रहा है जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, ऑल light blinking. यहाँ पर आपने क्या करना है, आपने इसको करना है टर्न ऑफ, क्योंकि हमने साफ़ करने से पहले हेड को जो है वो हाथ से मूव किया था और वहाँ पर मैनुअली अपनी जगह पे बिठाया था, तो इसीलिए इसको एक बार रिस्टार्ट करना ज़रूरी है। आप इसको बटन से टर्न ऑफ करके इसका हेड जो है जब ये बंद हो जाए, मतलब करंट कनेक्शन ये बंद हो जाए, तो हेड को आपने लेफ़्ट साइड पे थोड़ी दूर जो है अपनी जगह से ले जाना है, आखिरी सिरे तक जहाँ तक आप चाहे ले जा सकते हैं। फिर इसका पावर बटन जो है उस पर प्रेस करके इसको ऑन करें। अब ये मसला हल हो जाएगा, उम्मीद है, क्योंकि ऑल light blinking का मसला जो है पहले आ रहा था वो अब नहीं आ रहा, लेकिन हेड का लाइट उधर दिखा रहे कि हेड अपनी जगह से दूर है, तो वो तो ज़ाहिर है हमने हाथ से मूव किया था, अब वो अपनी जगह पे जा रहा है हेड ऑटोमेटिकली। जब हेड बैठ जाए तो इसका मतलब है हमारा मसला हल हो सकता है, इसी तरीके से हल हो जाएगा।
रेड लाइट भी बंद किया। अब ग्रीन लाइट ब्लिंकिंग कर रहा है, इसका मतलब है printer अब रेडी हो रहा है और हमें वो all light blinking का तमाम लाइट जो ब्लिंकिंग कर रहे थे रेड लाइट वो बंद हो गए। अब इसका एक चेक प्रिंट भी दे देंगे कि आया प्रिंट जो है निकाला है या नहीं। ये बहुत सेंसिटिव प्रिंटर्स है, इसलिए इनके साथ जितना भी एहतियात किया जाए तो इसका लाइफ टाइम जो है वो बढ़ जाता है। ये आप देखिए, ये चीज़ अगर इसके अंदर हो तो फिर ये पेपर जाम का मसला वैसे ही दिखा रहा होता है। पेपर जाम अंदर नहीं होता, लेकिन फिर भी ये दिखा रहा है कि पेपर जाम, उसका मतलब होता है अंदर मट्टी जमी हुई है और उसने कोई गिरारी वगैरह पकड़ी हुई है, इसलिए पेपर जाम दिखा रहे हैं। अब जब ये रेडी हो जाए तो फिर हम एक चेक प्रिंट देंगे। ये अब रेडी हो गया है। अब चले मैं अपने कंप्यूटर से एक प्रिंट दे देता हूँ। हेड भी अपनी जगह पे पहुँच गया है और बैठ गया है। कार्ट्रिज सब कुछ बराबर लगे हुए। चलिए एक चेक प्रिंट मैं यहाँ से दे देता हूँ ए फोर साइज़ का। Epson L805 select है तो इसको प्रिंट कर लेते हैं। जब हमने प्रिंट दे दिया तो यहाँ पर कुछ नहीं आ रहा, इसका मतलब है हमने यूएसबी केबल जो है वो कनेक्ट नहीं किया। यहाँ पर मैं लगा लेता हूँ। अब आप देखिए इसने जो है प्रिंट लेना शुरू किया। अब प्रिंट जो है वो हो रहा है। तो मेरा मसला अब इससे हल हो गया, क्योंकि पहले इस तरह ये प्रिंट नहीं निकाल, जब भी मैं प्रिंट देता था तो एक छोटा सा आवाज़ करके फिर ये प्रिंट नहीं निकाल रहा था। उम्मीद है आपका भी मसला इसी तरह हल हो। अगर इस तरह हल ना हो जाए तो फिर आप मैकेनिक के पास चले जाए, क्योंकि फिर इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरह की वीडियो मैं आप लोगों के लिए बनाता रहता हूँ। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।